हेलो नमस्कार दोस्तों दोस्तों आप सभी लोगों का स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल में। दोस्तों बहुत ज़्यादा बेहतरीन इन्फॉर्मेशन आ रही है आप सभी लोगों के लिए, जो भी एस्पिरेंट लोग हैं जिन्होंने SSC je 2022 में अच्छा परफॉर्म नहीं किया है या फिर किसी कारणवश उनका फॉर्म रिजेक्ट हो गया था या फिर पेपर नहीं दे पाए, जो भी कारण रहा हो आपका, तो भाई साहब आपके लिए 2023 के रिक्रूटमेंट से रिलेटेड एक इन्फॉर्मेशन आ रही है। बहुत ज़्यादा बेहतरीन इन्फॉर्मेशन है और जो कोई प्रिपेयर कर चुके हैं, नहीं कर चुके हैं, करने वाले हैं, सब कुछ के लिए एक इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन आने है, आई है मतलब। तो चलो मैं आपको बताता हूँ क्या है। वैसे बहुत सारे लोगों को पता चल गया होगा, लेकिन नहीं पता चला है तो मेरा दायित्व है कि आपको हर इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड करना। उससे पहले दोस्त, अगर आपने टेलीग्राम चैनल ज्वाइन नहीं किया है तो जल्दी से जाके ज्वाइन कर लो। वहाँ पर मैं नोट्स प्रोवाइड करूँगा। टेक्निकल के तो मेरे को नहीं लगता आपको ज़रूरत है, अगर टेक्निकल की ज़रूरत हो तो आप मेरे को कमेंट बॉक्स में बता देना, टेक्निकल के भी प्रोवाइड कर दूंगा। अभी दो बहुत कम प्रोवाइड किए मैंने, इंग्लिश के सब्जेक्ट वर्ब एग्रीमेंट प्रोवाइड किए, नॉन टेक्निकल के तो मैं सारे प्रोवाइड कराऊंगा आपके, चाहे वो एप्टीट्यूड हो गई, चाहे फिर वो इंग्लिश हो गई, चाहे फिर वो रीजनिंग हो गई, और चाहे वो ए ए आई ए टी सी के लिए फिजिक्स या मैथमेटिक्स हो गई। अभी थोड़ा सा टाइम है, लेकिन मैं जल्दी से आपको अपलोड कर दूंगा, ठीक है, धीरे धीरे करके अपलोड करूंगा, एक साथ मैं उल्टी जैसे नहीं करूंगा उस पर। तो जिस किसी को अगर टेक्निकल के भी चाहिए तो बता देना, वैसे मेरे को नहीं लगता टेक्निकल की किसी को ज़रूरत होगी, क्योंकि आप या तो कोचिंग कर रहे होंगे या फिर आपने कहीं से पढ़ रहे होंगे ऑनलाइन यूट्यूब से, तो वो आप कर रहे होंगे। अगर फिर भी ज़रूरत हो तो आप मेरे को ज़रूर बता देना कमेंट बॉक्स में। चलो अब इस पर्टिकुलर रिक्रूटमेंट की बात करता हूँ। देखो यार, अभी गेट दो, जो गेट नहीं, SSC je 2022 का जो एग्ज़ाम है प्री वाला वो हो चुका है, प्रीलिम्स वाला। मेंस के बारे में कोई भी इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड नहीं की गई है। ये थोड़ी डिसहार्टनिंग न्यूज़ ज़रूर है कि भाई साहब मेंस के बारे में तो बता देते कुछ कि कब पेपर होने वाला है, क्या होने वाला है, कुछ नहीं बताया है। लेकिन SSC je 2023 के बारे में ज़रूर बता दिया कि भाई साहब आपके application form on the same time जो पहले निकला करते थे उसी टाइम पे निकलने वाले हैं। चलो डिटेल से बताता हूँ एक्चुअली क्या हुआ है। एसएससी का, स्टाफ सिलेक्शन कमीशन का कल शेड्यूल जारी किया गया। उस शेड्यूल में सारे पेपर जो भी आपके सीजीएल हो गया, सीएचएसएल हो गया या फिर ssc je हो गया, जितने भी पेपर हैं सारे इंक्लूड किए गए हैं। कुछ डिसहार्टनिंग न्यूज़ भी है भाई, एसएससी सेक्शन सीनियर इंजीनियर जो रेलवे का था वो इंक्लूड ही नहीं कर रखा है। तो मुझे नहीं लगता कि एसएससी की एसएसई यानी कि सीनियर सेक्शन इंजीनियर की वैकेंसीज आने भी वाली हैं इन अपकमिंग फ्यूचर, ठीक है। चलो पहले मैं आपको शेड्यूल दिखा देता हूँ कि कब आपका शेड्यूल कर रखा है। गुड न्यूज़ है, बहुत गुड न्यूज़ है। जो भी कैंडिडेट ने या तो SSC je अच्छा नहीं गया पिछला वाला, या फिर नहीं दिया, या फिर फाइनल ईयर में, देखो सबके लिए इन्फॉर्मेशन है, बी बी टेक हो चाहे डिप्लोमा हो, कौन सी कौन सी ब्रांच, इलेक्ट्रिकल, मैकेनिकल, सिविल, इन तीन ब्रांच में ही आपका SSC je में रिक्रूटमेंट आउट होता है, ठीक है। और पैटर्न वगैरह सबको पता होगा, फाइनल ईयर वाले स्टूडेंट इस बार होंगे तो वो अगली बार SSC je की जो 23 की वैकेंसीज आने वाली हैं उनमें एलिजिबल रहेंगे। चलो मैं अब आपको दिखाई देता हूँ कि क्या नोटिफिकेशन जारी किया गया है एसएससी की तरफ से।
तो देखो दोस्त, ये है आपका स्टाफ सिलेक्शन कमीशन का जो कैलेंडर है वो जारी किया जाता है। जस्ट आपको पता है आज दिन ख़त्म हो रहा है, आज साल ख़त्म हो रही है आपकी, तो इसी के बाद में जो न्यू ईयर का है उस दिन से आपका जो भी रिक्रूटमेंट होंगे वो इस शेड्यूल के अकॉर्डिंग होंगे, ठीक है। तो सबसे पहले इन्होंने दे रखा है कांस्टेबल इन सी ए। आप देखो, मैं आपको इंपॉर्टेंट वाला जो अपने लिए इंपॉर्टेंट है वो देखते हैं। देखो कौन से कौन से सीजीएल अगर कोई देना चाहता है तो भाई साहब सीजीएल के लिए जून जुलाई में आपका रिक्रूटमेंट का स्टार्ट होगा नोटिफिकेशन। सीएचएसएल का जुलाई से लेकर अगस्त के बीच में होने वाला है, ठीक है। अब मैं JUNIOR ENGINEER की बात करता हूँ जो आप सभी लोग देखने आए हो। देखो JUNIOR ENGINEER RECRUITMENT ये रहा, JUNIOR ENGINEER का सिविल का आपका जो होने वाला है वो 26 जुलाई को आपका एडवर्टीजमेंट जारी किया जाएगा। सिविल, मैकेनिकल, इलेक्ट्रिकल और क्वांटि-, क्वांटिटी सर्विंग कॉन्ट्रैक्ट ये सिविल वालों के लिए होता है। 2023 का एग्जामिनेशन जो प्री वाला है पेपर वन वो आपका ये रख रखा है। पेपर जो होगा वो आपका अक्टूबर 2023 में होगा। और ये आपकी जो एडवर्टीजमेंट की डेट वगैरह देखो यहाँ से ऊपर से देख भी सकते हो कि क्लोजिंग डेट कब है, डे-, डेट ऑफ एडवर्टीजमेंट कब होने वाला है और डेट ऑफ एग्जाम कब होने वाला है। तो इन्होंने पहले से ही जारी कर दिया आपका। देखो यहाँ देख सकते हो आप पूरा। और जो और भी एग्जाम टैकल कर रहे हो तो देखो इनके लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर दूंगा, तो और भी एग्जाम देख सकते हो। सीजीएल वगैरह का भी सब कुछ प्रोवाइड कर रखा है। तो आपको मेनली आपको शायद SSC je के देखोगे तो देखो ये दे रखा है आपका अक्टूबर 2023 में आपका पेपर होगा। तो अभी से टारगेट करके चल सकते हो, क्योंकि देखो इस बार जो वैकेंसीज मैं बता के चल रहा हूँ 2022 की वैकेंसीज लगभग आपकी 3000 के आसपास आने वाली हैं। अब आगे वाले के लिए जैसे ये रिक्रूटमेंट संपन्न हो जाएगा उसके बाद में मैं आरटीआई डाल डाल के आपको बता दूंगा कि भाई साहब कितनी वैकेंसीज आने वाली हैं, क्योंकि आपको पता ही है नोटिफिकेशन से पहले मैं आपको आरटीआई डाल डाल के इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड कर देता हूं कि यहाँ पर ये वैकेंसीज आने वाली हैं, सबको पता ही होगा। और मेरे को लगता है आप सभी लोगों को ये यूज़फुल भी हो रही होंगी ये सारी जो आरटीआई की इन्फॉर्मेशन है, ठीक है। तो दोस्त प्रिपरेशन करना शुरू कर दो, अभी से कर दो। जो कोई भी अगर गेट में फोकस कर रहा हो तो वो गेट पे फोकस करे, अगर गेट पे नहीं है फाइनल ईयर में है वो तो वो फाइनल ईयर के लिए भी प्रोवाइड करता है, अ, अगली बार जो फाइनल ईयर है वो भी अप्लाई कर सकती है। तो आप अभी से पढ़ना शुरू कर सकते हो, ठीक है। और, और तो कुछ नहीं, वैसे देखो दोस्त अभी से आपको प्रिपरेशन करके चलना पड़ेगा। अब मैंने गेट का भी ट्रेंड, ट्रेंड बता दिया आपको कि गेट में कितनी वैकेंसीज आने वाली हैं और गेट में कितने फॉर्म पड़े हैं। बहुत सारे लोगों को शायद वो गलत लगी, भाई साहब आप ऐसे मत लाया करो। तो मेरे को लगता है कि शायद मैं, मैं बेस्ट पॉसिबल आपके लिए जितनी कोशिश करता हूँ कि शायद किसी न किसी स्टूडेंट के लिए तो वो यूज़फुल होगा डेटा। जो मैंने पिछले वाला गेट की वीडियो बनाई थी जिसमें मैंने बताया था कि कितनी ब्रांच में कितने स्टूडेंट्स ने भरा है, तो शायद बहुत सारे स्टूडेंट्स को उसके लिए हेल्प भी मिली होगी। मैं ये समझता हूँ कि भाई साहब सीरियस कैंडिडेट उतने ही होते हैं जितने हर साल होते हैं, वो फॉर्म डालना बंद नहीं करते हैं। लेकिन मैं घटते हुए ट्रेंड को शो कराना चाह रहा था आपको, मेरा और कोई मोटो नहीं था, ठीक है। तो I think आपको इन्फॉर्मेशन सही मिली है। चलो फिर मिलते हैं अगली वीडियो में, जब तक के लिए दोस्तों पढ़ाई करते रहो, पढ़ाई नहीं छोड़ना। हर इन्फॉर्मेशन मैं प्रोवाइड करूंगा और नोट्स के लिए टेलीग्राम चैनल जरूर ज्वाइन कर लेना, जिससे कि मैं आपको प्रोवाइड करूं जब भी, तो जब आपको मिल जाए, ठीक है। जल्दी ही मैं प्रोवाइड करूंगा। देखो एक अलग से मैंने, उम, पूरा अरेंज कर रखा है कि आपको कैसे कैसे नोट्स प्रोवाइड करने हैं, तो जल्दी से जाकर ज्वाइन कर लो, डिस्क्रिप्शन में लिंक है। चलो फिर मिलते हैं अगली वीडियो में, जब तक के लिए जय हिंद जय भारत।